आज देश में राश्टरवात का नारा चरम पर है देश राइट विंग और लेट विंग में बटा नजर आता है राइट विंग के कुछ लोगों का हाल ये है कि छोटी छोटी बातों पर लोगों को पाकिस्तान भेजने की बात करने लगते हैं ये बात नेता कहे या समर्तक कहे ये बात समझ में आती है लेकिन प्रशासनिक पर बैट कर कोई अधिकारी किसी विव्यक्ति को पाकिस्तान जाने की बात करे तो ये गलत बात है ये घटना मेरट की है मेरट के सीटी एसपी डॉक्टर अखिलेश नारायन का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जहां लोगों द्वारा काली पट्टी बांधने को लेकर वे खफा हो गए इनके साथ मेरट के डियेम भी काली पट्टी से खफा दिखे दरसल एनर्सी को लेकर हुए बावाल में मेरट के सीटी अखिलेश नारायन और डियेम आद बबुला हो गए दोनों का ये वीडियो वाइरल हो गया जिसमें अखिलेश नारायन को ये कहते पाया गया कि खाते हो यहां की और विरोध भी करते हो उन्होंने इतना तक कह दिया कि पाकिस्तान चले जाओ यहां विल्ड दांग हो गए में अपाकिस्तान वीचार काला होने में लगेगा सेकेंड अबर के इसकेंड हा असब भुच क्वाल आपक पर तीन नहीं दितकी नहीं है इतन है तेसमें लाशे में नहीं रहने कर्मानाः कि दहे है नहीं जीए तोंट अगे मुदे होगे जब मुझे याद हो जाता है तो मानी तक में पहुषता है। याद रखिये आप लोगे। वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें कुछ पाकिस्तान को लेकर एक बात कही जा रही है। क्या उस ताइम कहा था और क्या वाकिया क्या था था। यह लिसारी चोपला से जब हम भुमियांपुल नूर्नगर साइड में जाते हैं तो एक गली में सुचना मिली हम एर रेडियम सिटी थे कुछ हमारे साहता है कि महां पर कुछ लगके उत्पात करने के चक्कर में तो उसमें काफी बवाल चला था। तो हम रेडियम सिटी जब हहां पर पहुंचे तो हमां कुछ लड़के खड़े थे जिसमें कुछ लड़कों ने हमनों को देखते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद बोलते हुए गली में दर लगा दिया तूसरे एक ची तो असपस्ट हो गई कि यह जो इनका नेचर है वह जो स पाकिस्तान जिंदाबाद कि पॉलने का जो तरीका था ठीक नहीं था जो जो तो तरीक की बातें आप करते हो तो जहां का तुमको जहां ज्यादा पुसंद है फिर वही जाओ पाकिस्तान के ले आने के लिए काज़ा है उन्होंने जब पाकिस्तान जिंदाबाद किया फोर्स को देखकर और जो माहौल चल लहा था उसमें उनकी ये नारे बाजी आपति जनक थी तो मेरे द्वारा उनसे ही कहा गया कि अगर उनसे ज्यादा प्यार है और यहां से इतनी न कि पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं लेकिन जिस समय यह सब बवाल चल लहा उसमें आप खास इंटेंशन से और भाग रहे हो और ऐसी सुझना उस गली की मिली है तो यह तो ठीक नहीं था हलांकि यह सब सुनकर वहां किसी ने आपती नहीं जताई लेकिन इस तरह की बयानबाजी से माहुल और खराब हो सकता है शायद यह बात अधिकारी बखुबी जानते हैं सर यह कि SP City साहब की और EDM City साहब की वीडियो वाइरल हो रही है इसके समन में क्या कहना सब्सक्राइब यह एक वीडियो है दीस तारिक की और इसमें तथी यह है कि वहां भारत विरोधी और प्रोसी देश जिंदाबाद के नारे लग रहे थे और कुछ लोग PFI और SDPI के प सब्सक्राइब और SDP City मौके पर गए वहां वीडियो सास्परस्ट है कि पूरू में भी पत्राव हो चुका था और इन्हों ने जाके सिती सम्हाली और यह कहा कि आप अगर जाना चाहते हैं तो जाएं कहीं भी जाएं लेकिन यहां उपद्राव ना करें बीस तारीख के दिन यहां सिती अत्यंति ही संबेदन शील थी तब सबी जगा पखराव हो रहे थे कुछ आजिनकी भी घटनाई हुई थी यह हो सकता था कि शब्दों का चैन समान पर सित्यों में इससे बेटर हो सकता था लेकिन अधिकारियों ने पूरा संयम का पर्चे द बीजियों को चलाया जाना विशेश कर जब कल शुकरवार को सभी शांती रही ऐसा लगता है कि यह भी एक साजिस का हिस्सा है ताकि इस सिती यहां सामाने ना होने पाए और आपसी कर्था बढ़ती रहे लेकिन यहां के लोगों ने जो एक प्रण लिया है कि सभी लोग यहां की जनता ने मेरट की जनता ने दिया है इसके अतरिक पूरे मेरट जून में इस सिती पूंत है सामान और शांती पूंत है एक तरफ जहां इस बवाल में प्रण शनकारियों को शांत करने का मुख्य धे होना चाहिए लेकिन लोगों को शांत करने वाले शांती समीती की लगातार बैठक करने वाले अधिकारी ही अपना आपाक होते हुए दिखाई दे रहे हैं प्रदर्शन कारियों के काली पट्टी बांधने को लेकर इतने नाराज हुए कि उनको जेल में डालने की जगह पाकिस्तान भेजने की वकालत करते नजर आए ये वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल खूब हो रहा है और कुछ हिंदू संगठन के अधिकारी इसको वाइरल करके माहूल खराब करने की कोशिश करते दिख रहे हैं और ऐसे अधिकारियों को सिंगम की उपाधी दे रहे हैं जिससे विशेश वर्ग में रोश पैदा हो सकता है